अगर हमारे किसी प्रियजन की मृत्यु हो जाती है और हमारी मृत्यु उसकी मृत्यु के 30-40 वर्ष बाद होती है, तो क्या हम आत्मा लोक में अपने उस स्वर्गीय प्रियजन से मिल पाएंगे जिसकी मृत्यु 30-40 वर्ष हो चुकी है? क्योंकि वो तो अब तक पृथ्वी पर पुनर्जन्म ले चुका होगा, और अगर हम आत्मा लोक में हैं और वो पृथ्वी पर पुनर्जन्म ले चुका है तो हम उससे मुलाकात कैसे कर पाएंगे? इस चीज़ को मैंने अपनी पुरानी वीडियोस में आत्मिक ऊर्जा के आधार पर स्पष्ट किया था। हमें पता है कि जैसे कि एक आत्मा 100% ऊर्जा है, वो अपनी ऊर्जा का कुछ प्रतिशत 5, 10, 15, 20, 25 और अगर आत्मा जितनी ऊंचे स्तर की है वो उतना अधिक प्रतिशत आत्मा लोक में छोड़कर आती है। और आत्मा क्या है? वो जो ऊर्जा के अंश पीछे छोड़ के आती है वो क्या है? वो बिल्कुल हूबहू वही है जो वो आत्मा है जो पृथ्वी पर आई है। आत्मा अपने पीछे जो अपनी ऊर्जा छोड़कर आती है वो अलग-अलग हो सकती है, लेकिन ये जो ऊर्जा है, ये ये जो प्रकाश का कण है, ये किसी भी आत्मा का हर प्रकाश का कण हूबहू उसके जैसा है। क्योंकि हमारी आत्मा क्या है? वो तो प्रकाश ही है, एक ऊर्जा ही है। ये ऊर्जा, ये आत्मा का अंश ऐसा है जो आपकी मृत्यु हो जाने के बाद आपको अपने उस प्रियजन से भी मिलवाता है जिसकी मृत्यु चाहे तो 40 वर्ष पूर्व भी हो चुकी हो। जब ये भौतिक शरीर मर जाता है उसके बाद आत्मा का अपनी उस बची हुई ऊर्जा जिसको वो आत्मा लोक में छोड़कर आई है, 5, 10, 15, 20, 25 प्रतिशत जितना भी वो छोड़ के आई है, उसके साथ जुड़ जाना एक तरह से ऊर्जा का एक बार फिर से पुनरुत्पादन हो रहा है। ये एक प्राकृतिक तरीके से हो रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसा होता क्यों है? क्यों क्यों एक आत्मा अपनी ऊर्जा को वहाँ छोड़कर आती है? और आत्मा जितनी ज़्यादा विकसित होती है उतना ज़्यादा अंश आत्मा लोक में छोड़कर आती है, क्योंकि धरती पर कार्य करने के लिए उसे कम ऊर्जा की ज़रूरत होती है, क्योंकि वो विकसित आत्मा है। जितनी आत्मा प्रारंभिक स्तर की होती है, कम विकसित होती है, उसने कुछ ही अभी नई नई पृथ्वी पर उसने जन्म ली है, वो उतनी ज़्यादा अपनी ऊर्जा लेकर आती है पृथ्वी पर। अब अगर कोई आत्मा पूरा 100% ऊर्जा लेकर किसी भौतिक शरीर को धारण कर ले, जो कि नहीं होता है, लेकिन यदि कर ले तो इससे क्या होगा? इससे वो मस्तिष्क, क्योंकि मस्तिष्क अलग चीज़ है, मन अलग चीज़ है, वो मस्तिष्क के ऊपर प्रहार करेगा। आपने देखा है ना कि हमारे विचार हमारे शरीर पर असर डालते हैं। हमारा जो आत्मिक मन है वो हमारे शरीर के ऊपर असर डालता है। जैसे जैसे आपके विचार, अगर आपके विचार खुश है तो आप शरीर में हल्कापन महसूस करेंगे, ऐसे ताजगी महसूस करेंगे, अपने आप को जवान महसूस करेंगे। लेकिन जब आपके विचार सही नहीं है तो आप इसके अपोजिट महसूस करेंगे। अब अगर कोई आत्मा अपनी सौ परसेंट ऊर्जा लेकर कोई शरीर धारण कर लेती है तो जो मस्तिष्क का काम है, मस्तिष्क जो मिला हुआ है एक तरह से एक इस जीवन को, जैसे बच्चा स्कूल में जाता है तो उसे कॉपी पेन पेंसिल की ज़रूरत होती है ना सीखने के लिए, पेपर देने के लिए, इसी तरीके से हमें मस्तिष्क की ज़रूरत है, हमें शरीर की ज़रूरत है इस इस धरती नाम के स्कूल में पेपर देने के लिए। और अगर कोई आत्मा अपनी सौ परसेंट ऊर्जा के साथ शरीर ले लेगी तो वो मस्तिष्क के ऊपर पूरी तरह से कब्जा कर लेगी। और अगर ऐसा हो गया, अगर ऐसा हो गया तो धरती पर जो आ, हम अपने मस्तिष्क के साथ टक्कर लेते हैं, हमारा मन मस्तिष्क आपस में टक्कर लेते हैं, हमारे मन का पलड़ा पॉजिटिव तरीके से भारी होता है, हम हम नेक इंसान होते हैं तो वो पॉजिटिव तरफ झुक जाता है, और जब वो नेगेटिव तरह से भारी होता है तो वो नेगेटिव तरफ झुक झुक जाता है। लेकिन साथ में मस्तिष्क भी अपना रोल प्ले करता है, दिल और दिमाग मिलकर काम करते हैं। इसी तरह से अगर कोई आत्मा अपनी सौ परसेंट ऊर्जा के साथ शरीर धारण करेगी तो धरती पर आकर जो विकास करने की उसकी प्रक्रिया है वो बेकार हो जाएगी, क्योंकि मस्तिष्क के साथ टक्कर लेने की कोई चुनौती नहीं बचेगी। ऐसे हो जाएगा जैसे एक आत्मा है, एक शरीर है, जैसे कि सौ किलो के पहलवान के सामने एक बीस किलो का बच्चा खड़ा कर दिया गया है और कहा जा रहा है कि अब लड़ो। ये लड़ाई क्या फेयर है? ये लड़ाई क्या सही तरीके से होगी? इसी तरीके से अगर आत्मा अपनी सौ परसेंट ऊर्जा के साथ शरीर धारण कर लेगी तो वो भी फेयर नहीं है, वो भी फिर मस्तिष्क को उसका काम करने के लिए चुनौती नहीं मिली। और अपनी सौ परसेंट ऊर्जा को लेकर अगर कोई शरीर धारण करता है तो इसका एक नुकसान ये होगा कि जो मस्तिष्क है, जो शरीर है, वो बहुत उच्च श्रेणी की आध्यात्मिक स्मृतियों को अनुभव करेगा। और ये जो अब हम हम अपनी ऊर्जा का कुछ प्रतिशत आत्मालोक में छोड़कर आते हैं ना, ये हमारे स्मृति लोप की वजह बनता है। हमारी जो यादाश्त खत्म हो जाती है ना आत्मालोक की, उसकी वजह बनता है। और अगर सौ परसेंट ऊर्जा के साथ कोई व्यक्ति धरती पर आ जाता है, शरीर धारण कर लेता है, तो उसका स्मृति लोप होगा ही नहीं, वो आत्मा लोक को भूलेगा ही नहीं। और अगर वो भूलेगा ही नहीं तो ये ऐसे होगा जैसे कि केमिस्ट्री लैब में आप गए हैं और आपको सारे उत्तर पहले से ही मालूम है, आपको पता है आपने क्या करना है। ये क्या फेयर है?
स्मृति लोप अगर हो जाएगा, अगर आपकी आत्मालोक की याददाश्त खत्म हो जाएगी, तभी तो आप अपने मस्तिष्क को एक चुनौती देंगे, तभी तो आप सही और गलत में किसका चुनाव करते हैं ये आप फेयर तरीके से डिसीजन ले पाएंगे, तभी तो जो आपकी पिछले जन्मों की असफलताएं हैं आप उससे मुक्त हो पाएंगे, उसके भार को छोड़कर नए जीवन में नए तरीके से आगे बढ़ पाएंगे। अब जितनी ज़्यादा आत्मा विकसित होती है, ऊंचे स्तर की होती है, उतनी कम ऊर्जा वो लेकर आती है। क्यों? क्योंकि आत्मा जितनी ज़्यादा ऊंचे दर्जे हो दर्जे की होगी, उसकी ऊर्जा चाहे वो कम लेके आए, लेकिन वो भी इतनी शुद्ध होगी, इतनी लचीली होगी, इतनी शक्तिशाली होगी कि उसका पूरा जीवन आराम से निकलेगा। लेकिन जो प्रारंभिक आत्माएं हैं, जिन्होंने ज़्यादा जन्म नहीं लिए, जो अभी विकसित नहीं हैं, अभी अभी अविकसित आत्माओं की, अनुभवहीन आत्माओं की कैटेगरी में आती हैं, वो उतना ही ज़्यादा प्रतिशत लेके धरती पे आएंगी, क्योंकि जीवन जीने के लिए उन्हें ज़्यादा ताकत की ज़रूरत है, ज़्यादा ऊर्जा की ज़रूरत है। अगर कोई आत्मा 100% ऊर्जा लेकर आ जाएगी तो जैसा आपने देखा है कि हमारे मन के विचार और हमारे शरीर, ये दोनों एक दूसरे के साथ कितना ज़बरदस्त रिएक्ट करते हैं। हमारे जैसे विचार होते हैं वैसा हम फील करने लगते हैं। तो अगर आप सोचिए कि आप कोई व्यक्ति पूरी 100% ऊर्जा के साथ है इस धरती पर, तो क्या होगा? उसे स्मृति लोप होगा ही नहीं, उसे आत्मालोक याद रहेगा, उसे अपनी आत्मिक शक्तियां याद रहेंगी, उसे अपने पिछले जन्म याद रहेंगे। और अगर ये सब याद रहेगा तो पृथ्वी नाम की जो ये स्कूल है इसमें वो फेयर तरीके से अपना एग्ज़ाम दे ही नहीं पाएगा, अपनी परीक्षा पास ही नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि अब आप सब कुछ भूल चुके हैं। अब आपके सामने कोई ऑप्शन आता है, आपके सामने गलत काम करने का कोई कोई इस तरह इस तरीके से आपके सामने घटना घटी कि उसमें आपने फैसला लेना है, गलत करें या सही करें। आप सब कुछ भूल चुके हैं, आपको आत्मालोक याद नहीं है, आपको पिछले जन्म याद नहीं है, आपको अगले जन्म याद नहीं है, भगवान है या नहीं है आपको याद नहीं है, कुछ आपको याद नहीं है। अब आप डिसीजन लेते हैं कि हाँ मुझे सही काम करना है या मुझे गलत काम करना है, मुझे चोरी कर लेनी है या मुझे चोरी नहीं कर लेनी है। ये है फेयर, ये है आत्मा की तरक्की, ये है एक फेयर तरीके से डिसीजन लेना, ये है चैलेंज, ये है मस्तिष्क के ऊपर आत्मा कितना अपना सही तरीके से काबू पा पा सक रही है। और अगर आत्मा अपनी 100% ऊर्जा के साथ आई हुई है तो उसके लिए कोई चैलेंज ही नहीं है। वो बड़ी आसानी आसानी से क्या उसे सब कुछ याद रहेगा, वो सच का ही साथ देगी, वो सही रास्ते पर ही चलेगी। अगर ऐसा हो जाएगा तो चैलेंज कहाँ है, उसका विकास कहाँ हुआ?
उसके सामने चुनौती कहाँ आई, उसने तरक्की कहाँ करी? और आत्मा का कुछ प्रतिशत आत्मा लोक में छोड़ के आने का एक बहुत बड़ा लाभ ये होता है कि जब आत्मा एक जीवन जी के, एक भौतिक जीवन जी के इस दुनिया से जाती है तो उसमें बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये पृथ्वी है, पृथ्वी का जीवन मुश्किल है, तो वो जो नकारात्मकता होती है वो कुछ मार्गदर्शक के मुलाकात से कम होती है, कुछ उस कल्याणकारी सकारात्मक ऊर्जा के फवारे से कम होती है, और कुछ जब हमारी जो प्रतिशत ऊर्जा का हमने छोड़ा हुआ है वो वापस आके हमें मिल जाता है, आत्मा पूरी सौ परसेंट बन जाती है, तब वो और भी ज़्यादा सकारात्मकता से भर जाती है, क्योंकि वो प्रतिशत पूरी तरह से प्योर है, शुद्ध है, उसने तो जन्म ही नहीं लिया है ना, वो तो आत्मा लोक से ही जुड़ा हुआ है, तो वो पूरी तरह से एक शुद्ध ऊर्जा आके उसमें वापस मिल जाती है और वो हल्कापन और सकारात्मकता महसूस करती है। अब यही वजह है ना कि जब एक इंसान की तरह आप सोचते हैं तो आपको लगता है कि गुस्सा है, नफरत है, जलन है, नहीं नहीं ये कैसे, ये तो नहीं हम कर सकते, ये ये हम गलत चीज़ का भी साथ दे रहे होते हैं इस जीवन में। लेकिन आत्मा रूप में जब आत्मा लोक में आत्मा होती है, उसे सही और गलत नज़र आ रहा होता है, उसे उसे जलन, गुस्सा, नफरत, ईर्ष्या उसके अंदर से ख़त्म होती है। क्यों? क्योंकि वो जो छोड़ा हुआ प्रतिशत ऊर्जा का है वो वापस उसमें आके शुद्धता को भरता है, सकारात्मकता को उत्पन्न करता है। इसलिए भी जो आत्मा जितनी विकसित है वो उतना ज़्यादा प्रतिशत छोड़ के आना चाहती है आत्मा लोक में, और उसे ज़रूरत भी नहीं है, वो कम ऊर्जा के साथ भी एक भौतिक जीवन सही तरीके से जी सकती है। इसलिए क्योंकि वो ग्रो कर चुकी है, क्योंकि वो स्ट्रोंग बन चुकी है। लेकिन जो प्रारंभिक आत्माएँ हैं वो ज़्यादा ऊर्जा लेकर आती हैं, क्योंकि उनको अभी अनुभव नहीं है, उन्होंने अभी जीवन नहीं जिए, तो वो अभी इतनी शक्तिशाली नहीं बनी कि धरती पर आकर जीवन जिए और सेफली इस धरती का एग्ज़ाम को देकर बाहर निकल पाएँ, इसलिए उन्हें ज़्यादा ऊर्जा की ज़रूरत पड़ती है। अब हम समझ सकते हैं कि क्यों आत्मा अपनी हंड्रेड परसेंट ऊर्जा के साथ धरती पर जन्म नहीं लेती, कुछ प्रतिशत छोड़ के आती है, क्योंकि यही प्रतिशत है जो आपको जब आप मृत्यु के बाद आत्मलोक में जाएंगे तो आपको आपके प्रियजनों का ये छोड़ा हुआ प्रतिशत बिल्कुल हूबहू उनके होने का एहसास कराएगा। यही तो वजह है कि आपने देखा होगा कि अक्सर जो लोग मृत्युशैया पर होते हैं वो आपको ऐसे कहते हुए मिलेंगे कि बहुत बहुत बार आपने देखा होगा कि मुझे मेरे स्वर्गीय प्रियजन दिखाई दे रहे हैं, या आ, कई लोग ये भी कहते, जैसे मृत्युशैया पर होते हैं तो किसी के पिता को गुजरे हुए पचास वर्ष हो गए हैं, किसी के प्रियजन को गुजरे हुए बीस वर्ष हो गए हैं, वो भी कहते हैं कि हमें हमारे स्वर्गीय प्रियजन दिखाई दे रहे हैं, या सपने में वो आके कह रहे हैं कि हमारे साथ चलो। इस तरह का एक्सपीरियंस बहुत लोग बताते हैं। तो वो क्यों क्यों मृत्युशैया के निकट ही इस तरह के एक्सपीरियंस होते हैं? वो इसलिए होते हैं क्योंकि एक तो आत्मा अपने प्रियजन के साथ ही जाना चाहती है या अपने मार्गदर्शक के साथ ही जाना चाहती है। दूसरा, वो जो छोड़ा हुआ प्रतिशत है वो आता है, क्योंकि वो जो आपका स्वर्गीय प्रियजन है उसको गुजरे हुए पचास वर्ष हो गए, उसने तो शायद रीबर्थ ले लिया होगा, लेकिन जो वो पाँच दस पंद्रह प्रतिशत आत्मा लोक में छोड़कर गया है ना ऊर्जा, उसने रीबर्थ नहीं ली है। वो आपको हूबहू आपके प्रियजन का एहसास करा के आपके साथ रहेगा और आपको लेकर जाएगा। तो अब हम इस चीज़ को समझ सकते हैं कि क्यों एक आत्मा कुछ प्रतिशत ऊर्जा को छोड़कर आती है आत्मा लोक में। हंड्रेड परसेंट ऊर्जा के साथ कोई भी आत्मा इस धरती पर जन्म नहीं लेती है। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप सभी के साथ Amazon का लिंक शेयर किया है। अगर आप इस लिंक के माध्यम से कुछ भी परचेज़ करते हैं तो बिना कोई आर्थिक नुकसान उठाए भी आप इस ज्ञान के प्रसार में सहयोग दे सकते हैं और लाखों लोगों के दिलों से निकलती सच्ची दुआओं के हकदार बन सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मेरे second channel path of happiness का लिंक भी दिया गया है। आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट और है कि प्लीज़ परमात्मा के जिस भी रूप से आप प्यार करते हैं, चाहे तो सिर्फ परमात्मा के उस रूप को प्रणाम ही लिख दीजिए, लेकिन एक छोटा सा कमेंट ज़रूर कीजिए। आप सभी पर परमात्म सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। अगर हमारे किसी प्रियजन की मृत्यु हो जाती है और हमारी मृत्यु उसकी मृत्यु के।